हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Gk Track पर। दोस्तों, आज हम करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं, जो है राज्यों की योजनाएं। इस टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। हम राज्यों के अनुसार ही राज्यों की योजनाएं पढ़ेंगे। सबसे पहले हम छत्तीसगढ़ राज्य की योजनाएं देखते हैं। तो चलिए पहला प्रश्न, किस राज्य ने रामलला दर्शन योजना प्रारंभ करने की घोषणा की है? तो इनमें से कौन सा राज्य है वो? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, छत्तीसगढ़ राज्य के द्वारा रामलला दर्शन योजना प्रारंभ करने की घोषणा की गई है। देखिए इस योजना का उद्देश्य क्या है, तो छत्तीसगढ़ सरकार ने अयोध्या में नवनिर्मित राम मंदिर की तीर्थ यात्रा श्री रामलला दर्शन योजना शुरू करने का निर्णय लिया है। प्रतिवर्ष लगभग बीस हजार तीर्थयात्रियों को श्री रामलला दर्शन के लिए ले जाया जाएगा। तीर्थ यात्रा के लिए पात्रता 18 से 75 वर्ष के छत्तीसगढ़ मूल निवासियों के लिए होगी। तो ये जो योजना है मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, श्री रामलला दर्शन योजना, ये आपके एग्जाम में ज़रूर पूछी जा सकती है। किस राज्य सरकार द्वारा महतारी वंदना योजना की शुरुआत की गई? तो देखिए हम छत्तीसगढ़ राज्य की योजनाएं पढ़ रहे हैं, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी, छत्तीसगढ़ राज्य के द्वारा ही महतारी वंदना योजना की शुरुआत की गई। देखिए इस योजना का उद्देश्य क्या है, तो छत्तीसगढ़ सरकार ने महिलाओं की आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए महतारी वंदना योजना की शुरुआत की। इस योजना के तहत पात्र महिलाओं को सालाना बारह हजार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी, यानी कि हर महीने महिलाओं को एक हजार रुपये इसमें दिए जाते हैं। तो महतारी वंदना योजना किस राज्य से संबंधित है? छत्तीसगढ़ राज्य से संबंधित है। किस राज्य सरकार द्वारा कृषक उन्नति योजना की शुरुआत की गई? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर भी बी हो जाएगा, छत्तीसगढ़ राज्य के द्वारा कृषक उन्नति योजना की शुरुआत की गई है। देखिए इस योजना का उद्देश्य क्या है, राज्य के किसानों के हित में फसल उत्पादन और उत्पादकता को बढ़ाने के लिए और फसल की लागत में कमी करने के लिए यह योजना लागू की गई है। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा शुरू की गई यह योजना राज्य में किसानों से इकतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से धान खरीदने के लिए पीएम मोदी के वादे को पूरा करने के अनुरूप बनाई गई है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ज़रूर से ये योजना याद रखनी है। अब देखिए आप तमिलनाडु राज्य की योजनाएं देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने निंगल नलम्मा, जिसका अर्थ है क्या आप ठीक हैं, योजना शुरू की है, किस राज्य ने की है? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, तमिलनाडु राज्य के द्वारा निंगल नलम्मा योजना शुरू की गई है।
देखिए, तमिलनाडु सरकार ने निंगल नलम्मा क्या आप ठीक हैं योजना की शुरुआत की है। यह एक लाभार्थी आउटरीच कार्यक्रम है। इसका उद्देश्य क्या है? तो प्रमुख योजनाओं के कार्यान्वयन की समीक्षा करना और जनता की शिकायतों का समाधान करना, वो इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। कलाइंगर स्पोर्ट्स किट स्कीम किसके द्वारा शुरू की गई? तो किस राज्य के द्वारा शुरू की गई है ये? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, तमिलनाडु राज्य के द्वारा कलाइंगर स्पोर्ट्स किट स्कीम की शुरुआत की गई है। देखिए, तमिलनाडु सरकार द्वारा राज्य भर में 12,000 ग्राम पंचायतों को खेल किट प्रदान करने की तैयारी कर की गई है और इसी के तहत ये योजना चलाई गई है। मुख्यमंत्री थायुमनावर योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, तमिलनाडु राज्य के द्वारा मुख्यमंत्री थायुमनावर योजना शुरू की गई है। देखिए, इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो अगले दो वर्ष के भीतर तमिलनाडु के लगभग पाँच लाख सबसे गरीब परिवारों को गरीबी से बाहर निकालना इस योजना का मुख्य लक्ष्य रखा गया है। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट योजना है ये। नेक्स्ट देखिए, मुख्यमंत्री नाश्ता योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? तो यहाँ पर भी करेक्ट ऑप्शन बी तमिलनाडु हो जाएगा। तमिलनाडु राज्य के द्वारा मुख्यमंत्री नाश्ता योजना शुरू की गई है। देखिए, इसका उद्देश्य क्या है? तो इस योजना के तहत कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों को सप्ताह में पाँच दिन अलग-अलग मेन्यू के तहत नाश्ता दिया जाएगा। यही इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। किस राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट नीलगिरी तहर को लॉन्च किया है? तो किसने किया है? बी करेक्ट हो जाएगा, तमिलनाडु राज्य ने प्रोजेक्ट नीलगिरी तहर को लॉन्च किया है। देखिए, इसका उद्देश्य क्या है इस योजना का? तो लुप्त प्राय नीलगिरी तहर प्रजाति का संरक्षण और सुरक्षा करना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। ओडिशा राज्य की योजनाएं अब देखते हैं। देखिए क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने युवाओं को ब्याज मुक्त ऋण देने के लिए स्वयं योजना शुरू की? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, ओडिशा सरकार ने युवाओं को ब्याज मुक्त ऋण देने के लिए स्वयं योजना की शुरुआत की है। देखिए, स्वयं का पूरा नाम क्या है? स्वतंत्र युवा उद्यमी, ये जरूर से याद रखना है क्योंकि इसका नाम पूछा जा सकता है। देखिए, राज्य सरकार ने 18 से 35 वर्ष विशेष श्रेणी के लिए 18 से 40 वर्ष आयु वर्ग के ग्रामीण बेरोजगार युवाओं को नए व्यावसायिक उद्यम शुरू करने के लिए लाख रुपए का ब्याज मुक्त बैंक ऋण प्रदान करने के लिए स्वयं नामक एक नई योजना की शुरुआत की है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्वयं योजना ओडिशा सरकार द्वारा स्टार्ट की गई है।
एक करोड़ आदिवासियों के विकास और सशक्तिकरण के लिए किस राज्य सरकार ने लाभ लघु बाण जात्या द्रव क्रय योजना की शुरुआत की है? तो कौन सा राज्य है? डी करेक्ट हो जाएगा, ओडिशा राज्य के द्वारा लाभ योजना की शुरुआत की गई है। देखिए इस योजना का लक्ष्य क्या है? तो राज्य की बड़ी आदिवासी आबादी को लाभ पहुंचाना, जो कुल आबादी का 23% है। योजना के तहत राज्य सरकार सालाना एमएफपी के लिए एमएसपी निर्धारित करेगी। इस तरीके से ये लक्ष्य बनाया गया है इस योजना का, तो ये आपको याद रखना है। किस राज्य में केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने राष्ट्रीय उद्यमिता विकास परियोजना का उद्घाटन किया है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, ओडिशा राज्य में धर्मेंद्र प्रधान जो केंद्रीय मंत्री हैं उन्होंने राष्ट्रीय उद्यमिता विकास परियोजना का उद्घाटन किया है। देखिए कब हुई है शुरुआत? तो मार्च 2024 में उड़ीसा के संबलपुर में इसकी शुरुआत की गई है। उद्देश्य क्या है इस योजना का? तो विशेष रूप से पीएम स्वनिधि योजना के लाभार्थियों के लिए ये तैयार की गई है। यह अनूठी राष्ट्रीय उद्यमिता विकास परियोजना देश भर में नियोक्ताओं को बढ़ावा देने के लिए सरकार की दृढ़ प्रतिबद्धता को रेखांकित करती है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उड़ीसा सरकार द्वारा चलाई गई है। कालिया योजना एक्सटेंशन किस राज्य से संबंधित है? देखिए कालिया योजना, कालिया का पूरा नाम पूछा जाता है, तो Krishak assistance for livelihood and income augmentation, ये कालिया का पूरा नाम है। ये जो योजना है इसको एक्सटेंड कर दिया गया है, इसलिए चर्चा में आ गई है, तो आपको याद रखना है किससे संबंधित है, तो ए करेक्ट हो जाएगा, ओडिशा से संबंधित है कालिया योजना। देखिए ओडिशा राज्य कैबिनेट ने अपनी किसान कल्याण योजना कालिया आजीविका और आय संवर्धन के लिए कृषक सहायता को 2024-25 से 26-27 तक तीन साल के लिए बढ़ाने की मंजूरी दे दी है। क्योंकि इसे बढ़ाने की मंजूरी दे दी गई है इसीलिए ये दोबारा से चर्चा में आ गई है। तो आपको याद रखना है कालिया, जो कालिया योजना है इसका संबंध कहाँ से, किस राज्य से है, तो उड़ीसा राज्य से है और ये किसान कल्याण की एक योजना है। मधु बाबू पेंशन योजना किस राज्य से संबंधित है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, ओडिशा राज्य से संबंधित है मधु बाबू पेंशन योजना। देखिए ओडिशा सरकार ने सामाजिक सुरक्षा योजना के तहत लाभार्थियों के लिए पेंशन में पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी की है। 80 वर्ष से कम आयु वालों को 1000, 80 साल से अधिक उम्र वालों को 1200 रुपये प्रति माह पेंशन मिलेगी और 60% विकलांगता वाले 80 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को प्रति माह 1400 रुपये की पेंशन मिलेगी। तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है एक योजना जो उड़ीसा सरकार के द्वारा चलाई गई है।
किस राज्य के मुख्यमंत्री ने संबलपुर में समलेई मंदिर परियोजना का उद्घाटन किया है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने संबलपुर में समलेई मंदिर परियोजना का उद्घाटन किया है। देखिए, समलई परियोजना का पूरा नाम Samaleswari temple area management and local economic initiatives है। ये भी आपको याद रखना है क्योंकि कई बार देखिए सिर्फ फुल फॉर्म ही पूछ लिया जाता है, तो हमें पता होना चाहिए। उद्देश्य क्या है इस योजना का? तो इस परियोजना के तहत मंदिर तक बेहतर पहुंच और महानदी नदी के किनारे का विकास भी शामिल है। स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में किस वन्यजीव अभ्यारण्य को शामिल किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, डेबरीगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य को स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में शामिल किया गया है। देखिए, स्वदेश दर्शन 2.0 योजना भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। इस योजना का मकसद क्या है? देश में पर्यटन की क्षमता को बढ़ाना, विकसित करना और उसका दोहन करना। अब देखिए, क्वेश्चन ये बनता है कि डेबरीगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य है कहाँ पर? तो ये ओडिशा में स्थित है, आपको याद रखना है, इसलिए ओडिशा की योजना में हम इसे पढ़ ले रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, ओडिशा नुआ योजना किसके द्वारा लॉन्च की गई? तो सीधी सी बात है, ओडिशा सामने लिखा है तो ए ऑप्शन करेक्ट है, ओडिशा सरकार के द्वारा ही ये योजना लॉन्च की गई है। देखिए, ओडिशा नूतना उन्नता अभिलाषा, जिसे नुआ स्कीम कहते हैं, उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने राज्य के युवाओं को कौशल प्रदान कर उन्हें रोजगार के अवसर प्रदान करने के उद्देश्य से नूतन उन्नति अभिलाषा योजना लॉन्च की है। इस योजना का लक्ष्य क्या है? तो अगले तीन वर्षों में उभरते ट्रेडों में सालाना कम से कम एक लाख युवाओं को कुशल बनाना इस योजना का लक्ष्य है। किस राज्य सरकार ने अमा पोखरी योजना की शुरुआत की? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, ओडिशा सरकार के द्वारा अमा पोखरी योजना की शुरुआत की गई है। देखिए, यह योजना राज्य के सभी 115 शहरी स्थानीय निकायों में लगभग 2000 बड़े जल निकायों को पुनर्जीवित करने के लिए शुरू की गई है। किस राज्य सरकार ने ग्रामीण गरीबों के लिए मोघर आवास योजना की शुरुआत की? मोस्ट इंपॉर्टेंट है मोघर आवास योजना। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, ओडिशा सरकार ने ही मोघर आवास योजना की शुरुआत की है। देखिए, ओडिशा सरकार ने मोघर आवास योजना की घोषणा की है। यह योजना ग्रामीण गरीबों के लिए एक क्रेडिट लिंक्ड आवास योजना है। इस योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में निम्न और निम्न मध्यम वर्ग के परिवारों को पैसा दिया जाएगा। तो ये मोघर आवास योजना घर बनाने के लिए पैसा देने वाली एक योजना है जो ओडिशा सरकार के द्वारा स्टार्ट की गई है।
असम राज्य की योजनाएं अब देखते हैं। चलिए क्वेश्चन देखें, किस राज्य सरकार ने लखपति वैदेव योजना की शुरुआत की है? तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी, असम सरकार के द्वारा लखपति वैदेव योजना की शुरुआत की गई है। देखिए इस योजना का उद्देश्य क्या है? यह योजना 40 लाख महिला उद्यमी को पैंतीस हजार की वित्तीय सहायता प्रदान करती है और इसका लक्ष्य उन्हें एक लाख की वार्षिक आय प्राप्त कराना है। इस उद्देश्य के साथ ये जो स्कीम है ये स्टार्ट की गई है असम सरकार के द्वारा। किस राज्य ने अपनी गरीबी उन्मूलन योजना का उन्नत संस्करण ओरुनोडोई 2.0 लॉन्च किया है? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, असम राज्य सरकार ने गरीबी उन्मूलन योजना का उन्नत संस्करण ओरुनोडोई 2.0 लॉन्च किया है। देखिए असम सरकार हिमंत बिस्वा शर्मा ने असम के घरों में महिलाओं को सशक्त बनाने के इरादे से ओरुनोडोई या अरुणोडोई 2.0 कार्यक्रम लॉन्च किया। असमिया सरकार का वित्त विभाग इस कार्यक्रम की देखरेख करता है और इसके लिए धन मुहैया कराता है। दिल्ली की योजनाएं देखें तो दिल्ली की योजना में एक योजना बहुत महत्वपूर्ण है जिसकी घोषणा अब की गई है। देखिए मुख्यमंत्री महिला सम्मान योजना संबंधित है, कहाँ से संबंधित है? तो ए करेक्ट हो जाएगा, दिल्ली से संबंधित है मुख्यमंत्री महिला सम्मान योजना। देखिए इसकी घोषणा किसने की है? तो अरविंद केजरीवाल जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं उनके द्वारा इसकी घोषणा की गई है। मुख्यमंत्री महिला सम्मान योजना दिल्ली सरकार की एक योजना है। इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो दिल्ली की महिलाओं को सम्मान दिलाना और उन्हें आत्मनिर्भर बनाना। इस योजना के तहत गरीब और आर्थिक रूप से कमजोर 18 वर्ष से अधिक उम्र की महिलाओं को हर महीने एक हज़ार रुपये दिए जाएंगे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट योजना है मुख्यमंत्री महिला सम्मान योजना। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि ये थोड़े दिन पहले ही इसकी घोषणा की गई है। तेलंगाना राज्य की योजनाएं देखते हैं हम। किस राज्य सरकार ने इंदिरा अम्मा आवास योजना शुरू करने की घोषणा की है? इंदिरा अम्मा आवास योजना, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा। तेलंगाना सरकार के द्वारा इंदिरा अम्मा आवास योजना शुरू करने की घोषणा की गई है। देखिए इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो इस योजना के तहत लोगों को घर बनाने के लिए पाँच लाख रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। किस राज्य सरकार ने रायथु बंधु योजना शुरू की है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, तेलंगाना सरकार ने रायथु बंधु योजना की शुरुआत की है। देखिए रायथु बंधु का शाब्दिक अर्थ है किसान का मित्र। इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो किसानों की प्रारंभिक निवेश आवश्यकताओं के लिए समय पर नगद अनुदान प्रदान करना और ये सुनिश्चित करना कि किसान कर्ज के जाल में ना फंसे। यही है रायथु बंधु योजना का मुख्य उद्देश्य।
चलिए मध्य प्रदेश की योजनाएं देखते हैं। इसका क्वेश्चन है, किस राज्य ने मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना का शुभारंभ किया? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा ए, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना का शुभारंभ किया गया। देखिए इस योजना का उद्देश्य क्या है, तो मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना मध्य प्रदेश सरकार की एक योजना है। इस योजना का मकसद बेघर लोगों को घर देना है। इस योजना के तहत लाभार्थी महिलाओं को पक्का घर बनाने के लिए एक लाख बीस हजार रुपए की सहायता राशि प्रदान की जाएगी। तो ये उद्देश्य है मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना का, जो मध्य प्रदेश की एक योजना है। मॉब लीचिंग के पीड़ितों और उनके आश्रितों को राहत और पुनर्वास के लिए किस राज्य सरकार ने मॉब लीचिंग पीड़ित मुआवजा योजना को मंजूरी दी है? कौन सा सरकार है वो? तो सी करेक्ट हो जाएगा, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा मॉब लीचिंग पीड़ित मुआवजा योजना को मंजूरी दी गई है। देखिए मध्य प्रदेश में मॉब लीचिंग पीड़ित मुआवजा योजना का उद्देश्य भीड़ हिंसा के मामलों में पीड़ितों और उनके आश्रितों को मुआवजा और राहत प्रदान करना है। मॉब लीचिंग की घटना में पीड़ित की मौत होने पर उनके परिवार को 10 लाख रुपए का मुआवजा मिलेगा। घायल पीड़ितों के लिए 4 से 6 लाख रुपए तक का मुआवजा दिया जाएगा। तो मॉब लीचिंग पीड़ित मुआवजा अगर आपसे पूछा जाए कहाँ से संबंधित है, तो ये मध्य प्रदेश की एक योजना है। किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए लाडली बहना योजना की शुरुआत की है? बहुत ज़्यादा प्रचलित है ये लाडली बहना योजना, आपने भी नाम सुना होगा। करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा लाडली बहना योजना की शुरुआत की गई है। देखिए उद्देश्य क्या है, मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना का उद्देश्य महिलाओं को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाना है। इस योजना के तहत लाभार्थी महिलाओं को हर महीने एक हज़ार रुपये मिलते हैं। ये राशि सालाना बारह हज़ार रुपये होती है। किस राज्य सरकार ने सीखो कमाओ योजना की शुरुआत की है? तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, मध्य प्रदेश सरकार ने सीखो कमाओ योजना की शुरुआत की है। देखिए मुख्यमंत्री सीखो कमाओ इस योजना का जो उद्देश्य है ये प्रदेश के युवाओं के कौशल को बढ़ाना है। इसके तहत युवाओं को निजी संस्थानों में छात्र प्रशिक्षार्थी के तौर पर प्रशिक्षण दिया जाएगा। यही है मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना। किस राज्य से संबंधित है? तो मध्य प्रदेश से संबंधित है। किस राज्य सरकार ने किसानों को स्थायी कृषि पंप कनेक्शन प्रदान करने के लिए मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना का उद्घाटन किया? तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, मध्य प्रदेश सरकार ने कृषि पंप कनेक्शन प्रदान करने के लिए मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना का उद्घाटन किया है। देखिए, इसका उद्देश्य क्या है? इस योजना के तहत किसानों को नए कनेक्शन के लिए नए ट्रांसफार्मर लगाए जाएंगे। इस योजना में लागत राशि का 50% अनुदान दिया जाएगा। इसमें से 40% राशि राज्य सरकार देगी और 10% विद्युत वितरण कंपनी देगी। बाकी की 50% राशि किसानों या किसान समूहों को देनी होगी। कर्नाटक राज्य की योजनाएं देख लेते हैं। तो सबसे पहले है आशा किराना आपके द्वार पर नेत्र देखभाल किस राज्य की योजना है? आशा किराना बहुत पूछी गई योजना है। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा। कर्नाटक सरकार के द्वारा आशा किरा-, किराना आपके द्वार पर नेत्र देखभाल योजना शुरू की गई है। देखिए, इस कार्यक्रम के तहत स्वास्थ्यकर्मी और आशा कार्यकर्ता सभी आयु वर्ग के व्यक्तियों की सीधे उनके घर पर प्राथमिक नेत्र जांच करते हैं। दृष्टिबाधित लोगों को मुफ्त चश्मे उपलब्ध कराए जाते हैं और मोतियाबिंद की सर्जरी भी मुफ्त की जाएगी इस योजना के तहत। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट योजना है ये, जो स्टार्ट की गई है किसके द्वारा? कर्नाटक राज्य के द्वारा स्टार्ट की गई है। युवा निधि योजना किस राज्य की योजना है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, कर्नाटक राज्य की योजना है युवा निधि योजना। देखिए, राज्य में स्नातकों और डिप्लोमा धारकों को बेरोजगारी सहायता प्रदान करने के लिए ये योजना स्टार्ट की गई है। बेरोजगार स्नातकों के लिए 3000 मासिक और बेरोजगार डिप्लोमा धारकों के लिए 1500 मासिक डिसाइड किए गए हैं। तो ये याद रखना है क्योंकि कर्नाटक की ये एक बहुत अच्छी पहल है। किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना की शुरुआत की है? तो यहाँ पर भी करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। कर्नाटक सरकार ने महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना की शुरुआत की है। देखिए, गृह लक्ष्मी योजना कर्नाटक सरकार की एक योजना है। इस योजना का उद्देश्य महिलाओं की मदद करना और उनकी आजीविका सुधारना है। इसके तहत घर की मुखिया महिला को हर महीने 2000 रुपए की वित्तीय सहायता दी जाती है। तो गृह लक्ष्मी योजना किस राज्य से संबंधित है? कर्नाटक राज्य से संबंधित है। हिमाचल प्रदेश की योजनाएं देखते हैं। देखिए, चुनाव आयोग ने किस राज्य में मिशन 414 अभियान शुरू किया है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश में मिशन 414 अभियान शुरू किया गया है। देखिए, अभियान का मुख्य फोकस मिशन 414 414 चिन्हित मतदान केंद्रों पर वोट प्रतिशत बढ़ाना है, जहां पिछले लोकसभा चुनाव में 60% से कम मतदान दर्ज किया गया था। तो इस अभियान का मुख्य फोकस क्या है? यही है कि मतदान को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना। तो ऐसे 414 जगह को चिन्हित किया गया है जहां पर मतदान को बढ़ाया जाएगा। लोकसभा चुनाव में 60% से कम मतदान रहा था पिछली बार, तो इस बार इन जगहों पर इसे और अधिक बढ़ाना है।
मेरा विद्यालय मेरा गौरव my school my pride किस राज्य की योजना है? करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश की योजना है मेरा विद्यालय मेरा गौरव। देखिए इसका उद्देश्य क्या है? स्कूलों को गोद लेने और छात्रों के विकास के विभिन्न पहलुओं में योगदान करने के लिए व्यक्तियों और संगठनों की सक्रिय भागीदारी को प्रोत्साहित करना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। महिलाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना की शुरुआत की है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश सरकार ने इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना की शुरुआत की है। देखिए इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना हिमाचल प्रदेश की एक योजना है। इस योजना के तहत 18 साल से ज़्यादा उम्र की महिलाओं को हर महीने 1500 रुपये की राशि दी जाती है। तो ये योजना किससे संबंधित है? हिमाचल प्रदेश से संबंधित है। अनाथ बच्चों के लिए योजना मुख्यमंत्री सुखाश्रय योजना बनाने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश मुख्यमंत्री सुखाश्रय योजना बनाने वाला पहला राज्य बन गया है। देखिए इस योजना के तहत विधवा महिलाओं के बच्चों की पढ़ाई का पूरा खर्च राज्य सरकार उठाएगी, जो राज्य सरकार है वो उठाएगी। यही इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। राजस्थान राज्य की योजनाएं देखते हैं। किस राज्य सरकार द्वारा अन्नपूर्णा खाद्य पैकेट योजना की शुरुआत की गई है? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, राजस्थान सरकार के द्वारा अन्नपूर्णा खाद्य पैकेट योजना की शुरुआत की गई है। देखिए इस योजना के माध्यम से राज्य के एक करोड़ साठ लाख परिवारों को लाभ दिया जाएगा। इस योजना के तहत अन्नपूर्णा पैकेट की कुल कीमत तीन सौ सत्तर रुपये निर्धारित की गई है। इस योजना के लाभ केवल राज्य के निम्न और गरीब वर्ग के परिवारों को प्रति महीने मुफ्त खाद्य सामग्री का लाभ दिया जाएगा। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट योजना है कि राजस्थान की, इसे ज़रूर से याद रखना है। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना की शुरुआत की है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, राजस्थान सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना की शुरुआत की गई है। देखिए इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो राजस्थान सरकार ने मजदूरों और रेहड़ी पटरी वालों के लिए एक विशेष योजना की घोषणा की है जिसका नाम है मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना। इस योजना के तहत 60 वर्ष या उससे अधिक आयु के पात्र श्रमिकों को दो हज़ार रुपये की मासिक पेंशन दी जाएगी। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना जो राजस्थान सरकार द्वारा चलाई गई है।
इंदिरा गांधी मुफ्त स्मार्टफोन योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, राजस्थान राज्य में शुरू की गई है इंदिरा गांधी मुफ्त स्मार्टफोन योजना। देखिए इस योजना का उद्देश्य क्या है? यह कार्यक्रम राज्य में महिलाओं को मुफ्त मोबाइल फोन, इंटरनेट और वॉइस कॉल सेवाएं प्रदान करता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। महाराष्ट्र राज्य की योजनाओं में देखते हैं तो क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री वयोश्री योजना किस राज्य में शुरू की गई है? करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, महाराष्ट्र राज्य में शुरू की गई है मुख्यमंत्री वयोश्री योजना। देखिए इसका उद्देश्य क्या है? इस योजना के माध्यम से राज्य के वरिष्ठ नागरिकों को तीन हजार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी, जिससे वह वृद्धावस्था में अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकेंगे। तो इस योजना का मुख्य उद्देश्य यही है कि तीन हजार रुपये वरिष्ठ नागरिकों को प्रदान किए जाएंगे। उत्तर प्रदेश की योजनाएं देखते हैं तो क्वेश्चन है, राज्य के युवाओं में उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य सरकार ने एम युवा योजना की शुरुआत की है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के युवाओं में उद्यमिता को बढ़ाने के लिए एम युवा योजना की शुरुआत की है। देखिए एम युवा का योजना का पूरा नाम क्या है? तो मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान इसका पूरा नाम है। इस योजना के तहत राज्य सरकार का लक्ष्य प्रत्येक वर्ष पाँच लाख रुपए तक की परियोजनाओं के लिए ब्याज मुक्त ऋण प्रदान करके एक लाख युवा उद्यमियों को तैयार करना है। तो एम युवा मोस्ट इम्पॉर्टेंट योजना है, इसे ज़रूर से याद रखना है। झारखंड राज्य की योजनाएं देखते हैं तो मार्च 2024 में किस राज्य सरकार ने विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, झारखंड सरकार के द्वारा विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की गई। देखिए इसका उद्देश्य क्या है? इस योजना के तहत विधवा पुनर्विवाह करने वाली महिला को दो लाख रुपए सहायता राशि प्रदान किए जाने का प्रावधान किया गया है। किस राज्य के द्वारा बेघरों के लिए अबुआ आवास योजना शुरू की गई है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा सी, झारखंड के और झारखंड की जो राज्य सरकार है उसने बेघरों के लिए अबुआ आवास योजना की शुरुआत की है। देखिए अबुआ आवास योजना झारखंड के गरीब परिवारों को पक्का मकान उपलब्ध कराने के लिए शुरू की गई है। इस योजना का मकसद उन लोगों को घर मुहैया कराना है जो प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना का लाभ नहीं उठा पाए हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है अबुआ आवास योजना किस राज्य से संबंधित है? तो झारखंड से संबंधित है।
आंध्र प्रदेश की योजनाएं देखें, किस राज्य सरकार ने वाईएसआर आरोग्य श्री योजना की शुरुआत की? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा वाईएसआर आरोग्य श्री योजना की शुरुआत की गई है। देखिए इसका उद्देश्य क्या है? कम आय वाले परिवार, विशेष रूप से जिनके पास वार्षिक आय पाँच लाख रुपए से कम है, उनके अच्छे इलाज को सुनिश्चित करना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। पश्चिम बंगाल की योजना, किस राज्य सरकार ने एससी एसटी छात्रों के लिए योग्य श्री पहल लॉन्च की है? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, पश्चिम बंगाल सरकार ने एससी एसटी छात्रों के लिए योग्य श्री योजना लॉन्च की है। देखिए इस पहल का उद्देश्य क्या है? पश्चिम बंगाल में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के छात्रों के लिए मुफ्त प्रशिक्षण मॉड्यूल प्रदान करना है। विशेष रूप से प्रवेश और प्रतिस्पर्धी परीक्षाओं को लक्षित करना इसका मुख्य उद्देश्य है। केरल राज्य की योजनाएं देखें तो मिताई योजना किस राज्य की योजना है? करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, केरल राज्य की योजना है मिताई योजना। ये किससे संबंधित है? देखिए इसका उद्देश्य तो टाइप वन मधुमेह से पीड़ित लोगों को सहायता प्रदान करने के लिए मिताई योजना शुरू की गई है। किसके द्वारा? केरल राज्य के द्वारा। एक पंचायत एक खेल का मैदान योजना किस राज्य में शुरू की गई? करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, केरल राज्य के द्वारा एक पंचायत एक खेल का मैदान योजना शुरू की गई है। देखिए इस पहल का उद्देश्य है राज्य भर में लगभग साढ़े चार सौ स्थानीय निकायों में गुणवत्तापूर्ण खेलों के मैदानों की कमी को दूर करना, इसीलिए एक पंचायत एक खेल का मैदान योजना चलाई गई है केरल सरकार के द्वारा। सिक्किम राज्य की योजनाएं, तो पुरानी पेंशन योजना ओपीएस लागू करने वाला पूर्वोत्तर भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, सिक्किम राज्य पुरानी पेंशन योजना लागू करने वाला पूर्वोत्तर भारत का पहला राज्य बन गया है। देखिए सिक्किम कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना बहाल करने वाला पहला पूर्वोत्तर राज्य बना है। सिक्किम के मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग ने अप्रैल 2006 को या उसके बाद नियुक्त राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना शुरू की है। हरियाणा राज्य की योजनाएं देखें, किस राज्य सरकार ने वन मित्र योजना शुरू की है? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, हरियाणा सरकार के द्वारा वन मित्र योजना शुरू की गई है। देखिए हरियाणा सरकार द्वारा वन मित्र योजना को शुरू करने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो राज्य के स्थानीय लोगों को हरितावरण के विस्तार में सक्रिय भूमिका निभाने के लिए सशक्त बनाना है, जिससे नए लगाए गए पेड़ों की जीवित रहने की दर में वृद्धि हो सके और पारंपरिक वन क्षेत्र के बाहर पेड़ों के रोपण को बढ़ावा मिल सके। वन मित्र योजना में प्रतिभागियों को पौधों के रखरखाव के आधार पर ही मौद्रिक प्रोत्साहन प्रदान किया जाता है।
किस राज्य सरकार ने बुजुर्ग पेड़ों के लिए प्राण वायु देवता पेंशन योजना शुरू की है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। हरियाणा सरकार के द्वारा प्राण वायु देवता पेंशन योजना की शुरुआत की गई है। देखिए, हरियाणा सरकार ने प्राण वायु देवता पेंशन योजना लागू की है। इसके तहत पिछहत्तर साल या उससे ज़्यादा उम्र के पेड़ों की देखभाल और रख रखाव पर हर महीने ढाई हज़ार रुपये की आर्थिक मदद की जाएगी। तो ये बहुत अच्छी पहल है जो हरियाणा सरकार के द्वारा स्टार्ट की गई है। किस राज्य ने कुंवारे और विधुर लोगों के लिए पेंशन योजना शुरू की है? तो यहाँ पर भी करेक्ट ऑप्शन डी हरियाणा हो जाएगा। हरियाणा ने कुंवारे और विधुर लोगों के लिए पेंशन योजना की शुरुआत की है। देखिए, हरियाणा में 40 से 60 वर्ष की आयु के अविवाहित और विधवा व्यक्तियों को पेंशन मिलेगी। ऐसे लोगों की संख्या इकहत्तर हजार है। इन्हें सत्ताईस सौ पचास रुपये मासिक पेंशन मिलेगी। 60 साल की उम्र पूरी होने पर यह पेंशन अपने आप वृद्धावस्था पेंशन में बदल जाएगी। उत्तराखंड राज्य की योजनाएं, देखिए केंद्रीय कैबिनेट ने जमरानी बांध परियोजना को मंजूरी दे दी है। यह किस राज्य से संबंधित है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, उत्तराखंड राज्य से संबंधित है जमरानी बांध परियोजना। देखिए इसका उद्देश्य क्या है? जमरानी बांध परियोजना प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत शुरू हो रही है। इस परियोजना से उत्तराखंड के साथ साथ उत्तर प्रदेश के कई जिलों में सिंचाई और बिजली की आपूर्ति की जाएगी। तो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट योजना है ये, इसे ज़रूर से याद रखना है। पंजाब राज्य की योजना देख लेते हैं। किस राज्य सरकार ने डोर स्टेप सेवाओं के लिए मान सरकार त्वाडे द्वार योजना की शुरुआत की है? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, पंजाब सरकार के द्वारा ये योजना की शुरुआत की गई है। देखिए इसका उद्देश्य क्या है? इस योजना के तहत पंजाब के लोगों को उनके घर पर तिरतालीस सेवाएं उपलब्ध कराई जाएगी, जिनमें दैनिक जीवन से जुड़े कई राहत कार्य शामिल हैं, जिनके लिए लोगों को समय निकालकर सरकारी कार्यालयों या सेवा केंद्रों पर जाना पड़ता था, लेकिन अब नहीं जाना पड़ेगा, उनको घर पर ही ये सारी सेवाएं उपलब्ध करा दी जाएगी। अरुणाचल प्रदेश की योजना देखते हैं। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना की शुरुआत की? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना की शुरुआत की। देखिए इसका उद्देश्य क्या है? इस योजना के तहत श्रमिकों के परिवारों के लिए मातृत्व लाभ को एक हज़ार से बढ़ाकर छह हज़ार रुपये कर दिया गया है। साथ ही प्राकृतिक मौत पर मुआवजा पचास हज़ार रुपये से बढ़ाकर दो लाख रुपए और दुर्घटना मौत पर मुआवजा एक लाख रुपए से बढ़ाकर चार लाख रुपए कर दिया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट योजना है ये। दोस्तों यहीं पर हमारी सारी योजनाएं कंप्लीट हो गई है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।